किसान साथियों नमस्कार। सल्फर या गंधक, नाइट्रोजन, फॉस्फोरस व पोटेशियम के बाद चौथा महत्वपूर्ण पोषक तत्व है, जिसका जीरा की फसल में उपयोग करके जीरा के उत्पादन व गुणवत्ता को 20 से 30 परसेंट तक बढ़ाया जा सकता है। जीरा की फसल में सल्फर एक खाद, द्वितीयक पोषक तत्व, कीटनाशक, फफूंदीनाशक व ग्रोथ प्रमोटर के रूप में पांच प्रकार के कार्य करता है। सल्फर का सीधा दिखने वाला कार्य यह है कि सल्फर जीरे के अंकुरण से लेकर पकने तक जड़ों के पास रहकर लगातार गर्मी उत्पन्न करता है, जिससे फसल का ठंड व पाले से बचाव होता है। अगर पाले से फसल नष्ट हो गई तो जीरे kikheti में लगाया गया पूरा पैसा बर्बाद हो जाता है। खाद के रूप में सल्फर मिट्टी की उर्वरा शक्ति को बढ़ाता है। सल्फर मिट्टी की क्षारीयता को कम करके मिट्टी के पीएच मान को संतुलित करता है। पोषक तत्व के रूप में सल्फर खेत में डाले गए नाइट्रोजन, फॉस्फोरस, पोटेशियम व अन्य पोषक तत्वों की उपलब्धता व क्रियाशीलता को बढ़ाता है, जिससे पौधे इन पोषक तत्वों का शत प्रतिशत उपयोग कर पाते हैं। जीरा की फसल अत्यधिक कोमल, कमजोर व मौसम के आघातों को झेलने में असमर्थ होती है, जिससे इस फसल पर माहू जैसे कीट व उकटा, झुलसा व छाछा जैसे रोगों का प्रकोप बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। अपने कीटनाशक व फफूंदनाशक गुणों के कारण सल्फर का उपयोग करके हम अपनी जीरा की फसल को रोग मुक्त रखकर दवाओं पर होने वाले खर्च को बचा सकते हैं वे उत्पादन को 20 से 30 परसेंट तक बढ़ा सकते हैं। ग्रोथ प्रमोटर व ग्रोथ रेगुलेटर के रूप में सल्फर पर्णहरित, अमीनो अम्ल व प्रोटीन के निर्माण को बढ़ाता है, जड़ों का विकास करता है, जिससे जीरा के आकार, रंग, चमक व गंध में बढ़ोतरी होती है। इस प्रकार सल्फर जीरा की फसल में छह प्रकार के कार्य करके उत्पादन व गुणवत्ता में महत्वपूर्ण परिवर्तन करता है। बाजार में सल्फर कई प्रकार का अलग अलग प्रतिशत में आता है। हमें जीरा की खड़ी फसल में sulphur 80% WDG को काम में लेना है। यह कीटनाशक व फफूंदीनाशक का कार्य करता है। Sulphur 80% WDG powder के रूप में आता है, जिसे पहली से चौथी सिंचाई तक कभी भी उपयोग में लिया जा सकता है। सल्फर पहली सिंचाई में सबसे ज़्यादा उपयोगी सिद्ध होता है। इसे यूरिया के साथ मिलाकर प्रति एकड़ डेढ़ से दो किलोग्राम तक छिड़काव करना है। यह पानी में घुलनशील है, अतः इसे ड्रिप या वेंचुरी सिस्टम द्वारा भी दिया जा सकता है। Sulphur 80% WDG का पत्तियों पर स्प्रे करने के लिए जीरा की फसल में 750 ग्राम से 1 किलोग्राम पाउडर को 200 लीटर पानी में मिलाकर अथवा 5 ग्राम प्रति लीटर पानी के हिसाब से प्रति एकड़ स्प्रे करना है। सल्फर का यूरिया के साथ उपयोग करें तो सिंचाई बाद में करनी है। पत्तियों पर स्प्रे करना चाहें तो सिंचाई पहले करनी है। Sulphur 80% WDG का उपयोग रबी की सभी फसलों में करके उत्पादन को 20 से 30 परसेंट तक बढ़ाया जा सकता है। सल्फर गर्मी पैदा करता है, अतः इसकी निर्धारित मात्रा का ही उपयोग किया जाना चाहिए। अगर आपको वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक अवश्य करें। नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद।